तो इस क्वेश्चन के अंदर आप लोग क्या सीखोगे कि right angled isosceles triangle कैसे बनाई जाएगी जब आपको सिर्फ Hypotenuse दिया गया हो। तो आई होप क्वेश्चन तो आसान सा है कि construct a right angled isosceles triangle. आपने एक right angled isosceles triangle बनानी है हुज जिसका Hypotenuse जो है 5.2 सेंटीमीटर लंबा होगा। तो आसान सा सवाल है इसमें आ, सबसे पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि राइट एंगल्ड किसे कहा जाता है, isosceles triangle कौन सी होती है, या फिर right angled isosceles triangle अगर इकट्ठा बात की जाए तो किसे कहा जाता है और Hypotenuse जो है वो किसे कहा जाता है। तो जिन स्टूडेंट्स को पता है इन सब चीज़ों के बारे में वीडियो को आगे कर लीजिए और जिनको नहीं पता वो साथ साथ समझने की कोशिश करिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आए। तो सबसे पहले राइट एंगल लिखा हुआ है। राइट एंगल का वर्ड जहां पर भी आए तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए? आपके माइंड में ये आना चाहिए कि 90 के एंगल की बात की जा रही है, यानी 90 के एंगल की बात की जा रही है। जैसे यहां पर भी लिखा हुआ है right angled isosceles triangle, यानी कि isosceles triangle तो है लेकिन उसमें 90 का एंगल भी होना चाहिए। तो ये isosceles triangle है जो कि फिगर की सूरत में आप, आप लोगों को नजर आ रही है और इसमें ये जो एंगल है वो 90 का एंगल है, बॉक्स की मदद से रिप्रेजेंट भी किया गया है। ठीक है, तो राइट एंगल isosceles triangle एक ऐसी isosceles triangle जिसमें एक एंगल जो है वो 90 का होना चाहिए। ठीक है, आ, अब आ, काफ़ी स्टूडेंट्स को हो सकता है isosceles triangle का भी ना पता हो, तो isosceles triangle एक ऐसी ट्राइंगल को कहते हैं जिसमें दोनों साइड्स जो हैं एक दूसरे के इक्वल हो। वैसे प्रॉपर डेफिनेशन तो ये है दोनों साइड्स और दोनों एंगल जो है एक दूसरे के इक्वल हो। तो आप देख रहे होंगे कि किसी भी ट्राइंगल की तीन साइड्स होती हैं, आप लोगों को पता है। आ, तो आ, ये वाली साइड और ये वाली साइड एक दूसरे के इक्वल है, इसीलिए आ, ये isosceles triangle कहलाया कहला रही है या कहलाएगी। ठीक है, और क्योंकि इस isosceles triangle में 90 का एंगल भी है तो इसलिए इसका पूरा नाम right angle isosceles triangle है। अच्छा, एक और बात काफ़ी स्टूडेंट्स को शायद माइंड में आया हो, वैसे तो जब मैं कंस्ट्रक्ट करूंगा डायग्राम तब बता दूंगा इस चीज़ को, लेकिन एक जर्नली बता देता हूँ। जैसे कि मैंने अभी बात की थी कि isosceles triangle में दोनों साइड्स एक दूसरे के बराबर होनी चाहिए और एंगल भी बराबर होने चाहिए, प्रॉपर डेफिनेशन ये है। तो इधर वैसे लिखा तो नहीं मैंने, लेकिन इधर इस ट्राइंगल में ये एंगल जो है 45 डिग्री का है, ये एंगल 45 डिग्री का है, आ, तो ये दोनों एक दूसरे के इक्वल एंगल हो गए और साइड्स भी एक दूसरे के, वो तो नज़र भी आ रही है, इक्वल है। तो किसी भी ट्राइंगल के इंटरनल एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। तो अगर ये 45 का है, ये 45 का है, तो, तो 45 और 45 90 होता है और 90 का ये तो 180 पूरा डिग्री हो जाता है। ठीक है, बाकी आप लोगों को जर्नली बताया है, आगे करेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो ये डेफिनेशन भी मैंने लिखी है, isosceles right triangle has one of the angles exactly 90 degree, कि किसी भी राइट एंगल isosceles triangle का एक एंगल 90 डिग्री का ज़रूर होगा, बाकी दो जो है वो कोई से भी हो सकते हैं, लेकिन वो दोनों आपस में बराबर होने चाहिए। And two sides which is equal to each other, और तो बाकी फिर 45 45 के ही बनेंगे। आई होप ज़्यादा दिमाग लड़ाने की ज़रूरत है नहीं, जितना समझ में आता है उतना ही समझिए। बाकी क्वेश्चन जैसे जैसे आगे बढ़ेगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगी। Hypotenuse किसे कहा जाता है, काफ़ी स्टूडेंट्स को हो सकता है ये भी ना मालूम हो, तो उसकी डेफिनेशन भी लिख दी मैंने। Hypotenuse is the longest side of a right angle triangle, यानी कि ये जो लॉन्गेस्ट साइड है इस ट्रायंगल की, इसे Hypotenuse कहा जाएगा। तो जब भी कोई पूछे Hypotenuse किसे कहा जाता है तो आप कहेंगे राइट ट्रायंगल में, यानी एक ऐसी ट्रायंगल जिसमें एक एंगल 90 का होता है, उस आ, उस 90 के एंगल के सामने वाली साइड जो होती है, जो कि सबसे बड़ी साइड है, इस पिक्चर में भी आपको नजर आ रहा है, उसे बोलते हैं Hypotenuse. मुख्तसर ये भी याद रख सकते हो कि राइट एंगल में सबसे बड़ी साइड जो होती है वो Hypotenuse कहलाती है। तो I hope hypotenuse का भी पता चल गया। तो चलिए अब फिगर बनाते हैं और मजीद इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं। तो क्वेश्चन में हमें ट्राइंगल का Hypotenuse दिया गया है 5.2 सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, 5.2 सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट इधर लगा लेते हैं। तो लाइन सेगमेंट लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको एक स्केल चाहिए होगा। तो ये आ गया स्केल, इस स्केल को रखेंगे मुनासिब जगह पेज पर, और रखने के बाद 5.2 लेंथ दी गई Hypotenuse की, तो यहाँ पे आप ज़ीरो से शुरू करेंगे और इसको ले जाएंगे 5.2 के ऊपर, ठीक है। उसके बाद इस स्केल को कर देंगे यहाँ से रिमूव, और इन इसको कोई नाम दे दो, इन पॉइंट्स को ए बी का नाम दे देते हैं और साथ में लेंथ भी लिख देता हूँ। तो ये मैंने पॉइंट ए और पॉइंट बी का नाम दे दिया और साथ में लेंथ भी लिख दी। तो अब यानी कि ट्राइंगल की एक साइड तो बन गई, अब बाकी दो साइड्स हमें चाहिए होंगी। अब बाकी क्योंकि isosceles triangle बनानी है तो बाकी जो दो ट्राइंगल की साइड्स होंगी वो एक दूसरे के बराबर होंगी। एक चीज़ तो ये है, दूसरी राइट एंगल को भी मैं बताता हूँ। पहले तो ये चीज़ आइसोसेलेस है तो आ, ये दोनों साइड्स एक दूसरे के बराबर होनी चाहिए। रफली अगर ड्रॉ करके दिखाऊं आ, सिर्फ समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मुझे एक लाइन ऐसे ड्रॉ करनी है अभी और एक लाइन मुझे ऐसे ड्रॉ करनी होगी, और ये दोनों लाइनें जो हैं वो एक दूसरे के इक्वल होंगी तभी आ, ये आइसोसेलेस होगी, अदरवाइज नहीं होगी। तो अब मुझे यहाँ पर एक पॉइंट चाहिए मिडल में, आ, जिस पॉइंट तक इस तरह से मैं लाइंस लाके लगा दूं, और ये पॉइंट जो है मुझे मिड में चाहिए आ, ताकि इक्वली यानी कि ये लेंथ हो, वरना तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो मिड में पॉइंट हासिल करने के लिए मैं क्या करूँगा, आ, मैं इस लाइन को हाफ कर लूँगा, ठीक है। आ, ये जो लाइन सेगमेंट ए बी है इस लाइन को हाफ कर लूँगा। जब हाफ करूँगा तो मेरे पास यहाँ पे एक पॉइंट आ जाएगा। अब आ, मैं geometry के अंदर किसी भी लाइन सेगमेंट को हाफ करने को बोला जाता है बाइसेक्ट करना। अगर मैं ये कहूँ कि लाइन सेगमेंट ए बी को बाइसेक्ट कर दो तो इसका मतलब ये होगा कि लाइन सेगमेंट ए बी को दो आधे हिस्से में तकसीम कर दो, ठीक है। तो मतलब ये होगा। तो दो वर्ड्स होते हैं, एक बाइसेक्ट और एक बाइसेक्टर। बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है? बाइसेक्ट का मतलब होता है किसी भी चीज को हाफ करना, चाहे वो एंगल है चाहे वो लाइन है। और बाइसेक्टर का मतलब होता है एक लाइन, ठीक है, यानी कि बाइसेक्टर एक ऐसी लाइन को बोलते हैं जो कि किसी दूसरी लाइन को दो हिस्सों में बराबर तकसीम कर रही है। जैसे कि ये एक लाइन अभी ड्रॉ की है तो आ, ये लाइन जो है बाइसेक्टर कहलाएगी। ये तो सिर्फ समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से था। तो सेकंड स्टेप आपका क्या होगा, आपको बाइसेक्टर क्रिएट करना पड़ेगा ताकि यहाँ से उस लाइन तक आप एक ट्रायंगल बना सको। 90 के एंगल की भी बात करता हूँ, लेकिन सबसे पहले आप इसके बाद क्या करेंगे, बाइसेक्टर क्रिएट करेंगे। तो बाइसेक्टर क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको एक कंपास चाहिए होगी। तो ये आ गई हमारी कंपास, और इस कंपास को क्या करेंगे, हाफ से थोड़ा सा ज्यादा खोल लो, ठीक है, हाफ से ज्यादा खोलना है आपने। तो एक एंड पे रखा इसको ए पे और हाफ से ज़्यादा खोला। खोलने के बाद आप क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा रोटेट कर लो, एक एक आर्क नीचे लगा दोगे, ठीक है। आई होप बाइसेक्ट करना आता भी होगा। एक आर्क मैंने यहाँ पे लगा दी और साथ में इसे रोटेट करने के बाद एक आर्क आप इस लाइन ए बी के ऊपर वाले हिस्से पे लगा देंगे, ठीक है। और इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद इस कंपास को उठा के बी पॉइंट पे रखेंगे, ये रख दी बी पॉइंट पे, इसका रुख बदल देते हैं और इसके बाद दोबारा से रोटेट करेंगे। अब एक आर्क लग जाएगी यहाँ पे ऐसे, ठीक है, और एक आर्क रोटेट करके नीचे भी आप लगा देंगे, तो एक आर्क लग गई यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद ये कंपास का काम खत्म, इसको हम कर देते हैं यहाँ से रिमूव। अब मुझे स्केल चाहिए होगा जो कि बाइसेक्टर जिसकी मदद से लगाया जाए। तो ये आ गया हमारे पास स्केल, इसको करेंगे तो छोटा, साथ में करेंगे रोटेट। इसके बाद इसको यहाँ पे ले आएंगे और यहाँ पे लाने के बाद अब एक यानी कि मैं डॉटेड लाइन डाल दूंगा। तो यहाँ से डॉटेड लाइन डालना शुरू की और इसको ले आएंगे नीचे, और ये हमारा बाइसेक्टर जो है वो बन चुका है। इसके बाद स्केल को हटा सकते हैं, तो ये गया हट। अब आपको बाइसेक्टर मिल गया, तो इस बाइसेक्टर पे चाहे तो इधर, चाहे इधर, इधर और एक पॉइंट डाल लो इधर। तो ये ये चारों पॉइंट में से आप क्या करेंगे, आप यानी कि इस जैसे इनमें से कहीं पर भी, यानी दरमियान वाली जो बाइसेक्टर इस इधर किसी भी पॉइंट से लेके जब दोनों तरफ आप कोई सी भी लाइन इस तरह ड्रॉ करेंगे तो ये वाली लाइन इस लाइन के बराबर ही होगी, ठीक है। आ, तो यही चीज़ हमें चाहिए थी, जैसे इधर से इधर तक लेकर जाऊं या इधर से इधर तक लेकर जाऊं तो सॉरी लाइन थोड़ी टेढ़ी हो गई, ये सिर्फ समझाने के लिए लिख रहा हूं, अभी तो मैं दोबारा आपको डाल के दिखाऊंगा, इधर से इधर और इधर से इधर। तो अभी भी क्या है, अभी भी ये वाली लाइन और ये वाली लाइन एक दूसरे के बराबर है। तो आइसोसेलेस के अंदर ये रिक्वायरमेंट होती है कि दोनों साइड्स जो होती हैं वो बराबर होनी चाहिए। तो इसी तरह आप चाहे बेशक इसको इससे ए से मिला दो, या फिर यहाँ से यहाँ पे मिला दो। तो ये यही बाइसेक्टर का फ़ायदा है कि अब इस बाइसेक्टर की मदद से दो इक्वली लाइन सेगमेंट डल सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम यानी कि कहाँ पे डालेंगे, अब सवाल ये पैदा होता है, तो हम इसको ऐसे नहीं डालेंगे बल्कि हम इधर सेमी सर्कल बनाएंगे। सेमी सर्कल बनाने के बाद हम यानी कि ये वाली इस तरह की लाइनें लगाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है सेमी सर्कल क्यों लगाएंगे, क्योंकि सेमी सर्कल के अंदर कोई सा भी एंगल जो होता है वो राइट एंगल होता है। तो सेमी सर्कल लगाने से isosceles triangle भी बना सकते हैं और आ, और वो राइट एंगल तो बनेगा ही बनेगा। वो फिर मैं आपको बाद में बताता हूँ आने वाले आ, कुछ मिनट में कि क्यों वो सेमी सर्कल के अंदर 90 का एंगल होता है, ठीक है। लेकिन सबसे पहले इस स्टेप के बाद आप क्या करेंगे, इस स्टेप के बाद आपको सेमी सर्कल लगाना है ए बी का, ए बी को सामने रखते हुए। तो सेमी सर्कल लगाने के लिए हमें कंपास चाहिए होगी। तो ये आ गई हमारे पास कंपास, और इस कंपास को क्या करेंगे, ए पॉइंट पर रख लें, ठीक है। ए पॉइंट पर रखने के बाद इसको मिडल खोल लें, इसको मैं सेट कर लेता हूँ। यस, अब बिल्कुल सही है, ठीक है। आ, रखने के बाद इसका कलर चेंज कर देता हूँ पेंसिल का, ताकि वैसे आपने करना नहीं, आपने तो ब्लू से ही क, आ, सारा काम करना है, लेकिन सिर्फ मैं ताकि अलग अलग नज़र आए इसलिए रेड पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ, वरना अलाउ नहीं होती है, ठीक है। तो अब इसको बाद कंपास को उठा के यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे रखने के बाद इस तरह से एक आर्क लगा देंगे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और आर्क लगाने के बाद अब आप इस कंपास को हटा भी सकते हो। हटाने के बाद अब हमें फाइनली एक पॉइंट मिल गया। कौन सा पॉइंट, यानी कि ये वाला पॉइंट, ठीक है। आई होप कि अब नज़र आ रहा होगा ये वाला पॉइंट, जहाँ पे ये रेड लाइन जो है वो इस बाइसेक्टर के साथ मिल रही है। तो इस पॉइंट से अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को आ, इस ए के साथ मिला देंगे स्केल की मदद से, ठीक है। तो आप लोग स्केल की मदद से मिला दीजिएगा, मेरे पास सॉफ्टवेयर में ऑप्शन है, या मैं स्केल की मदद से मिला देता हूँ, हो सकता है काफ़ी स्टूडेंट्स को मसला हो। तो ये आ गया हमारा स्केल। स्केल आने के बाद जो है आ, इसको करेंगे थोड़ा सा नीचे और साथ में करते हैं इसको रोटेट, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। आ, ये हो गया रोटेट, इसको मैं सेट कर लेता हूँ यहाँ पे। आ, यस, अब ये बिल्कुल सेट है, ठीक है। और यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे इधर से इधर तक, ठीक है। तो जैसे ही इधर लाइन लगाई है, ठीक इसी तरह आ, इस स्केल को करेंगे थोड़ा सा रोटेट और दूसरी तरफ भी लाइन लगा लेंगे, ठीक है। आ, तो इसको रखता हूँ यहाँ पे, इसको थोड़ा सा और रोटेट करते हैं, आ, नीचे से थोड़ा सा ऊपर, मैं इसको सेट कर लेता हूँ और एक लाइन लगा देंगे इधर से यहाँ तक, ठीक है। तो लाइन लगाने के बाद अब जो है आप स्केल को यहाँ से रिमूव कर सकते हो। तो ये हो गया रिमूव। अब जो है आपके सामने आ, ये वाले आ, साइड जो है वो इस साइड के बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि आ, ये बाइसेक्टर से इक्वल डिस्टेंस पर मौजूद हैं। और दूसरी बात आ, तो isosceles isosceles triangle में दोनों साइड्स बराबर होनी चाहिए, दोनों बराबर हैं और राइट एंगल भी होना चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि राइट एंगल इनमें कौन सा है। तो राइट एंगल जो है ये वाला एंगल जो है वो राइट एंगल है, यानी 90 का एंगल है। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि सर ये 90 का एंगल कैसे है, तो ज़ुबानी आप लोगों को बताता हूँ, शायद आप लोगों को समझ में आ जाए। आप देखिए ये वाला एंगल जो है और ये वाला एंगल जो है ये कितना है, यानी कि ये भी 45 का है, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ, लिखा नहीं जा रहा माउस से, ये भी 45 का है और ये भी 45 का एंगल है। तो किसी भी ट्रायंगल का अंदरूनी जाविया, इंटरनल एंगल्स का सम जो होता है वो 180 होता है। तो ये भी 45 का है, ये भी 45 का है, तो 45 और 45 कितना होता है 90। तो ये दोनों 40 45 के हुए, तो ये वाला जो है वो 90 का एंगल हो गया, ठीक है। एक तरीका तो ये है समझने का, दूसरा तरीका ये है कि आप डी आपके बैग में होगी तो उसकी मदद से भी आप समझ सकते हो, तो मैं उसकी मदद से भी दिखा देता हूँ। तो डी हमें चाहिए, तो ये आ गया हमारे पास डी। इस डी की मदद से अगर देखें तो यहाँ पे रखा डी और आप इधर देख सकते हो ये वाली लाइन जो है आप देख सकते हो कि ये देखो ये यहाँ पे 45 पर आ रही है, ठीक है। अब I don't know आपको इस वीडियो में कितना नज़र आ रहा है, लेकिन आप लेकिन आप जब प्रैक्टिकली करोगे तो डी आपके पास होगा ना, तो ये भी 45 का बन रहा है। और जबकि इस डी को अगर मैं हटाऊं, ठीक है, और इस एंड पे रखूं, इस एंड पे रखूं, तो अब आप देखो आ, कि ये वाली लाइन जो है आप सीधा जाओगे तो यहाँ पे आ, ये भी 45 का आ, एंगल जो है वो बन रहा है। तो ये दोनों 45 के इस तरह से बन गए। डी को हटाता हूँ अब एक बार, तो ये डी हट गया। तो अब आप देख सकते हो कि मैंने जैसे बताया था ये वाली लाइन और ये वाली लाइन दोनों की दोनों जो हैं इस पॉइंट पे 45 पे आ रही हैं, ठीक है। तो I hope ये आपको साबित करके दिखा दिया मैंने कि ये दोनों जो है 45 के एंगल हैं। और इसके बाद अब रहा कि 90 का एंगल कैसे है सर, ये भी आप बताइए। तो तो इस चीज़ को मैं अपने आईपैड के ऊपर समझाता हूँ, ये चीज़ इस पे तो समझ में नहीं आएगी, तो चलिए मैं आईपैड लेकर आता हूँ। तो ये आ गया हमारा आईपैड। आईपैड के ऊपर पिक्चर भी नज़र आ रही है। मुझे साबित करके क्या दिखाना है कि ये एंगल जो है वो 90 डिग्री का एंगल है। तो उसको मैथमेटिकली कैसे आप प्रूव कर सकते हो, geometry के पॉइंट ऑफ व्यू से डी की मदद से तो आपको बता दिया। ज्योमेट्रिकली आप इसे ऐसे देख सकते हैं कि अगर मैं इस लाइन को परमानेंट कर दूं, ठीक है, तो अब मेरे पास दो ट्राइंगल आ जाएंगी। इसको परमानेंट करने के बाद एक ट्राइंगल ये और एक ट्राइंगल ये, ये दोनों जो है राइट ट्राइंगल है क्योंकि दोनों में 90 का एंगल मौजूद है। आ, ये भी 90 का एंगल है, ये भी 90 का एंगल है। आप लोगों को पता है कि ऐसे करके कुछ भी होता है वो 90 का एंगल ही होता है। तो ये दोनों 90 के एंगल है। अब किसी भी ट्राइंगल के इंटरनल एंगल्स का सम 180 होता है। तो अगर ये 90 का है तो ये कितने का है, 45 का। अब ये 45 का है और ये 90 का है तो ये कितने का होगा, ये भी 45 का होगा, क्योंकि 45 में 45 ऐड करेंगे तो 90 और 90 90 180 हो जाएगा। तो यहाँ पे समझने की बात क्या है, समझने की बात ये है कि अगर दो ट्राइंगल बनाऊं तो ये भी 45 का एंगल बनता है, ये भी 45 का एंगल बनता है। तो अगर मैं इसका नाम x रख दूं तो क्योंकि दोनों एंगल सेम है तो इसका नाम भी मैं x रख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो आई होप बात समझ में आ गई। ठीक इसी तरह ये भी 45 का एंगल है, ये भी 45 का एंगल है। अगर मैं इसका नाम y रख दूंगा तो इसका नाम भी मुझे y रखना होगा, क्योंकि दोनों एंगल 45 के हैं, इसलिए एक ही नाम आएगा, ठीक है। अगर आप गौर से देखो तो आ, इस ट्राइंगल को लेकर अब बात करते हैं कि आ, ये जो बॉर्डर्स वाली मुझे लाइन सही तरह डालनी नहीं है, मैं डाल लेता हूँ। जैसे ये जो ट्राइंगल है इसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एक तो यहाँ पे क्या है, वाई एंगल है इधर, ठीक है, तो इधर मैं लिख लेता हूँ वाई, और कौन सा एंगल है, एक्स एंगल है, तो ये आ गया वाई प्लस एक्स, क्योंकि किसी भी ट्राइंगल के इंटरनल एंगल्स का 180 यानी कि 180 के बराबर होता है। और ये वाला एंगल कितना है, ये वाला एक्स और वाई है, ठीक है, तो इन दोनों को ऐड कर दो एक्स प्लस वाई, ठीक है, यानी कि इन दोनों को मैंने एक साथ लिख दिया। और उसके बाद अब क्या करेंगे, आ, ये वाला एंगल जो है ये हो गया, ये वाला एंगल जो है ये हो गया, और ये वाला एंगल जो है वो ये हो गया। तीनों एंगल्स आ गए, तीनों का सम जो है वो किसके इक्वल होता है, वो 180 डिग्री के होता है। अब आप देखिए y plus x plus x plus y आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा 180 डिग्री, ठीक है। और साथ में इसको ऊपर करूँ तो अब आप देखिए, सॉरी ज़्यादा ऊपर चला गया, टू एक्स और टू वाई है, तो इनको अगर ऐड करूँगा तो कितना हो जाएगा, two x plus two y is equal to one eighty degree. उसके बाद अब मैं क्या करूँगा, टू इधर से कॉमन ले लूँ तो x प्लस वाई जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा, 180 डिग्री के। और उसके बाद अब टू इधर डिवाइड हो रहा है, उधर जा इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो x plus y is equal to 180 divide by two हो जाएगा। अब टू से 180 को डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया 90 डिग्री। तो इन दी एंड कंक्लूजन क्या निकला, x plus y is equal to 90 degree. तो यही वो चीज़ थी कि x प्लस वाई, अगर आप ऊपर देखेंगे तो ये x प्लस वाई ये वाला एंगल है। मैं इन दोनों को इकट्ठा कर देता हूँ। यस, अब बिल्कुल सामने आ गया। अब इसको मिटा के आप देख सकते हैं, इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ से सारा कुछ। मिटाने के बाद आ, ये हमारा कितना बना था, x प्लस वाई बना था ना, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं x प्लस वाई 90 का एंगल बन गया। तो इस तरह से आ, भी मैंने समझा था, सोचा ये भी आप लोगों को समझा दो। वीडियो लंबी ज़रूर हो गई, लेकिन एक बार अच्छे से समझ लो, हर क्लासेस में फ़ायदा होता है, आसानी होती है, ठीक है। तो आई होप अब आप लोगों को समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन के अंदर दोनों चीज़ें मैंने साबित करके दिखा दी। दोनों क्या साबित करके दिखाई कि आ, ये दोनों साइड्स एक दूसरे के इक्वल हैं, ये दोनों एंगल भी एक दूसरे के इक्वल हैं, और आ, ये एंगल जो है 90 डिग्री का है। तो बेसिकली फिर ये क्या बन गई, right angled isosceles triangle हमारे पास बन गई, ठीक है। अब इसको दोबारा से चलते हैं डिस्प्ले की तरफ और जाके इसका रिटर्न वर्क करते हैं। तो ये आगे दोबारा से हमारी स्क्रीन, स्क्रीन के ऊपर आ, मैंने इस पॉइंट को नाम दे दिया सी का, और ये एंगल जो है 90 डिग्री का वो मेंशन कर दिया। अब रिटर्न वर्क की तरफ चलें तो सबसे पहले गिवन की हेडिंग आती है। गिवन में क्या लिखते हैं, जो भी चीज़ दी गई होती है क्वेश्चन की सूरत में, तो हमें Hypotenuse दिया गया था इस फिगर का, तो 5.2 सेंटीमीटर Hypotenuse लिख दिया गिवन में। रिक्वायर्ड में हम क्या लिखते हैं, जो भी चीज़ हमने मालूम करनी होती है, तो क्या मालूम करना था, right angled isosceles triangle बनानी थी, तो वो चीज़ मेंशन कर दिया।
कंस्ट्रक्शन में सारे स्टेप्स लिखते हैं। तो सबसे पहले क्या किया था हमने, लाइन सेगमेंट 5.2 सेंटीमीटर लंबा लिया था तो वो लिख दिया draw line segment A B 5.2 centimetre. उसके बाद हमने क्या किया था, बाइसेक्ट किया था लाइन ए बी को, तो यहाँ पे लिख दिया draw bisector of line segment A B, तो ये आ गया डॉटेड लाइन से बाइसेक्टर। थर्ड स्टेप में हमने क्या किया था, make a semi circle of diameter 5.2 centimetre, यानी ए बी को uh, एक, एक सेमी सर्कल बनाया जिसका डायमीटर जो है वो ए बी था uh, 5.2 centimetre, which meets the bisector at point C. और ये सेमी सर्कल जिस जगह पे बाइसेक्टर को मीट कर रहा था उस उसको हमने सी का नाम दे दिया। उसके बाद सी को ए से मिलाया और बी से मिलाया तो लिख दिया join C with A and B, और आखिर में कंक्लूजन लिख दिया A B C is required triangle with, यानी कि रिक्वायर्ड ट्राइंगल है तो uh, इसमें राइट एंगल्ड में 90 डिग्री का चाहिए होता है, तो एंगल सी जो है वो 90 डिग्री का है, और साथ में हमें क्या चाहिए होता है isosceles triangle में दो इक्वल एक जैसी साइड्स, तो ये दो इक्वल एक जैसी साइड्स है जिसको मेंशन कर दिया A C is equal to A B. तो ये ए सी और ए बी के ए सी और ए बी एक दूसरे के इक्वल है। तो आई होप क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आखिर में एक बात और जो शायद पता नहीं पहले बताई या नहीं बताई, कि किसी भी सेमी सर्कल के अंदर जब कोई एंग, ट्राइंगल का एंगल बनता है तो वो हमेशा 90 का ही होता है, ठीक है। आ, तो सेमी सर्कल के अंदर कोई भी एंगल बन रहा है ट्राइंगल का वो 90 का होता है, ये बात भी आप याद रख सकते हैं। तो आई होप ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कुछ समझ नहीं आया तो उसके लिए, या कुछ बुरा लगा उसके लिए माजरत हो, माजरत है आप लोगों से। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।